दोस्तो अगर आप ऐसी कंपनी के अकाउंट्स और टेक्स कंप्लाइंस देखते हैं भी जो कंपनी इंकम टेक्स के नई सेक्शन 194Q में कवर हो रही है और उस कंपनी में आप टेली प्राइम सॉफ्ट्वेर के यूजर हो तो आज की वीडियो में हम बताएंगी भी आप टेली स सेक्शन के तैत प्रचेज ऑप्जर की इंट्री हम टेली सॉफ्ट्वेर में कैसे करते हैं इसका मैंने सेपरेट वीडियो बना दिया है तेकिन फिर भी हमारे कुछ वीवर्स की स्पैसरी ट्वेरी थी यह जो टीडियस डिडेक्ट की जो ओटो इंट्री है यानकि है उसके बारे में बताएंगे दोस्तों वीडियो सारी ट्रीने वाल ये आपको टेईय को आक्टिवेर्ट करने के साथ साथ और ऑर कौन-कौन से Official females को अने वीडियो का कोई बीन स्टेप आप स्किपंद करती है तो हो सकता है आपकी टेईयust क्लेशन में या फिर 26 क्यू त्यार करने भी प्रोब्लम हो सकती है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप से छोटी से रिक्रेस्ट है वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जुरूर कर देना अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जुरूर ओन कीजिएगा ताकि मारे आने वाली हर नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो नमस्कार दोस्तो मैं हूँ मौनसुतार और आप सभी दोस्तों का हमारी यूटूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो तो दोस्तों टैली सौप्टवेर में हम कोई फीचर इनेबल करें या किसी फीचर के बारे हम समझें उससे पहले हमने जो प्रिविस वीडियो में जो 194Q के ताहर जो TDS डेडेक्ट करना है उसकी परशेज इंटरी कैसे करें थी उसको हम एक बार देख लेते हैं हम पॉइंट टू पॉइंट उन सभी फंक्षन पर चलेंगे जो हमें इनेबल करने जुरूरी है तो इसके लिए हम डेबुक पर जाएंगे और यह हमने प्रशेज वाउचर की इंटरी करें थी और इस प्रशेज वाउचर की जो इन्वोईस की टोटल वेल्यों वो 75 लाक्स से पहले हम इसको एक बार इन वोस को असेट करते हैं इस तरीके से हमने इस वाउचर को असेप्ट करती है अब हम एक बार टॉटी सिक्स कुउ रिटन को भी देखते है वी वह वहाँ पर किस तरीके से जननेट हुई है इसके लिए डिस्पले पर जाएंगे इस डिपोर्ट पर जाएंगे और उसके बाद फॉर्म 26 क्यू पर जाएंगे तो उसके बाद आप देख रहों यहां पर 26 क्यू जो रिटन है वो आगी है और यहां पर आप देख रहे हो इस यहां पर पचास लाग रुपे की अमाउट को छोड़के जो उपर की जो माउट बची थी 25 लाग रुपे उस 25 लाग रुपे के उपर 0.1% के साब से यहां पर यह ट्डियस डिडेक्ट हुए 25 रुपे का वेल्यू ओटोमेटिक यहां पर इसके आईए 26 क्यू रिटन में अब हम बात कर करते हैं कि कौन-कौन से फीटर्स यहां पर इनेबल करने से हो सकता है आप से रह गयों इसको सबसे पहले आपको step to step समझने है तो सबसे पहले आपको f11 में जाएकने के बाद इस TDS को तो आपको yes करने है क्योंकि सबसे पहले आपको काम यह करने है TDS को yes करने है और TDS को yes कर जो भी information है 10 number से लेके आपको जो भी responsible person की detail सब कुछ आपको करना है और उसके बाद में आपको यह जो option आपके पास आएगा इग्नोर IT exemption limit for TDS detection एक तो आपको इस option को yes रखना है और active TDS stock item पर आपको TDS activate करने की जुरूरत नहीं है तो इसलिए इस function को हम कर देंगे यहां से no तो सबसे पहला point आपको यह रहेगा भी आप यह option को yes रहें अब गर आपके पास इस तरीके के option नहीं आ रहे है तो आप यहां से F वारा configuration option को use कर लेना और उसके बाद में यह जो option आपको द सभी को yes कर लेना तो यह सारे features आपके सामने open हो जाएंगे control A के साथ इस window को accept करेंगे और control A के साथ इसको भी accept करेंगे अब हम सबसे पहले उसके बाद में TDS को activate करने के बाद में TDS की जो nature of payment class है वो हमें create करनी पड़ेगी वालां कि मैंने कर रखे हैं आपको कैसे create करनी है वो आपको बता देता हूं मैं इसके लिए आपको यहां पर जाना होगा गेटवेब टेली पे only create पर create पर जाने के बाद आपको strategy master में आपको option दिखाई देगा यहां पर TDS nature of payment इसको आपको select करना है और उसके बाद में आपको यहां पर 194 Q की जो section है वो यहां पर उसकी fill up आपको detail देनी है कैसे देनी है वो आपको मैं alter करके दिखा देता हूं जो म आपके रखी भी है तो आप देख रहे हूं मैंने इस नाप से बने हैं TDS on purchase of goods इसकी section 194 Q है जो इसकी payment code है वो 94 Q है और उसके बाद में आपको यहां पर rate भी वो सारे देने पड़ेंगे जो individual का rate है with pen 0.1% के साब से है अगर pen number available नहीं कराता है बायर्स तो उसका 5% के साब से T इस डिडेक्ट होगा और उसके बाद में आपकी इसकी जो दियर शोल्ड या एक्जम से लिमिट है पचास लाख रुपे की वो यहां पर आपको देनी पड़ेगी और उसके बाद में आपको एक option यहां पर मिलेगा more details का आपको इस more details पर click करने आप उसके बाद में यह tedious details की history आपके सामने आजएगे इंटरप्रेस करोगे तो यह सारा information आपको यहां आजएगा सारा जो अपने nature of class में वाँ पर डाल रखी है और सारी information आपको यह भी देखना भी यहां पर इसके बाद भी आपको 50 लाख रुपे की यहां पर पर हो रही है या नहीं हो रही है तो यह आपर होना बहुत ही जरूरी है तो आपको second काम यह करना है यानकि जो टेडियस की है nature of payment उसको create करना है अब बात आती है point number 3 की point number 3 को आप क्या करना है जब भी आप अपने suppliers का laser create करोगे जैसे कि मैंने कर रख है अल्टर पर हम जाएंगे laser पर जाएंगे जैसे कि मैंने सुमि TDS deductible इसको आपको yes रखना है और उसके बाद में deductive type तो यह आपको select करना है उनके pen number के coding भी वो individual है अच्छुफ है company है या फिर पार्टनर सीफर में जो भी है और उसके बाद में यह दो option आपको दिखाए देंगे और यह option आपको कब दिखाए देंगे जब आफ जैसे कि हम अब आपको केवल एक यह option दिखाई दे रहा है वी deduct TDS in same voucher, same voucher में आपको करना है या नहीं करना है अब करना है इसके बारे में बताता हूं आप बारा प्रेस करेंगे वापिस हम इसकी जो allow advanced entries in TDS master है इसको वापिस yes करेंगे इसको हम करते हैं यहां से yes इसको और yes करने के आपको जो TDS deduct same voucher है इसको तो कर देना आपको नो और उसके बाद में use advanced TDS entries है इसको आपको कर देना यहस आप जैसे इसको यह सम करेंगे और उसके बाद में आपसे यह option फिर माँगेगा advanced TDS entries के लिए ignore surcharge exemption limit इसको यहस कर देना है और उसके बाद इंकम tax exemption limit इसको applicable रखना है और उसके बाद में set alt zero low deduction इसको नोई रखना है यह आपको तीन नंबर काम आपको यह करना है अब यह तीन नंबर जब आप काम हम कर लेंगे तो उसके बाद में आपको purchase voucher की entry करनी है तो purchase voucher की entry करने के लिए आपको जैसे कि मैंने यहां पे कर रख है आपको मैं दिखा दे अब जैसे आप purchase voucher प्याओगे अपना voucher नंबर डेट वगेरा सब कुछ information party का account name यहां पर आप सेलेक्ट करोगे stock item सेलेक्ट करोगे quantity rate यहां तक सब कुछ से हो जाएगा यहां तक आपके जो purchase का लेजर अब यह आपके सामने option यहां पर आजएगा यह option आपके पास तभी आएगा जब आपने यहां तक के तीन step आपने follow कर ली है तो अब अगर मान लिजी अगर यह option आपके पास यहां पर नहीं आ रहा है तो F बार अगर आप प्रेस करोगे तो F certified text detail for TDS इसको yes रखना पड़ेगा अगर आप इसको yes नहीं रखते हो तो यह window आपके सामने open नहीं होगी तो अगर उसके बाद अब बात आती है accessible value का मतलब क्या हो गया बी जो आपकी exemption limit का मतलब अब जैसे कि यहां पर इसकी जो invoice value आप यहां पर देख रहे हो 63,55,932 रुप तो हमें 50 लाग को एक बार side में छोड़ना है और उसके बाद की value कितनी बनती है तो इसके बाद की जो value बनती है वो 13,55,932 रुपए तो 50 लाख रुपए की amount वो taxable amount से ही पहली deduct हो चुकी है यहनके cross कर दिया उसने तो उपर की amount है उसको में लखना है उसके बाद में आपको cgst text का जो भी आप laser create करोगे cgst text के अंदर भी आपको यहाँ पर tds applicable करना पड़ेगा और इसका जो nature of class जो payment पूछेगा तो हमने जो tds on purchase of goods का जो nature of class मनाई थी tds की वो ही select आपको करनी है यहाँ पर और यह आपको value जो आपने purchase का जो लेजर बनाया है purchase के लेजर में भी आपको यह tds applicable करना पड़ेगा और nature of payment में भी tds on purchase of goods का जो हमने इंक्लूड करना इसमें क्योंकि यह जो सेम प्रोसेस है वो tds वड़ा ही लग रहेगा अपर बाकी आपकी जो condition है या फिर इन्फोर्मेशन आपको यहां से इन्फोर्मेशन फिलप कर देंगे लेकिन अभी इसको मैं skip कर रहा हूं और इस voucher को हम यहां से करेंगे प्रोसे तो जैसे हम सेयर करेंगे और उसके बात में यह जो जन्रल्ल इंट्रिज्जिए इसको एक बार मैं आपको डिलेट कर देता हूं यहां से और यह जन्रल इंट्रिए यहां कि जो वेलिव वह आपको जो 50 लाग रुपे की उपर की माउंट थी वही दिखाएगा अब बात आती है जो हमें टीडियस डिडेक्ट करने पार्टी के काउंट में जो डेविट करने उसकी इंट्री कैसे करनी है तो उसकी इंट्री करने के लिए हम इस ओप्सन पर जाएंगे टीडियस डिडेक्शन पर हम या एल्ट जे भी आप शोटकट यूज कर सकते हो क्योंकि अभी आप ऑप्सन देख रहे हो यहां पर टीडियस टेक्स डिडेक्टेबल है यानिकि अभी यह 25 रुपे टेक्स अभी काटना है अगर डिडेक्ट कितना कर इसकी वेल्यू अभी आप देख रहे हो यहां पर जीरो है कुछ भी नहीं है लेकिन जैसे हम इसकी जर्नल इंट्री करेंगे यह 25 रुपे यहां पर आजएगा करेंगे तारिक आपको देनी है कित्ती तारिक तक आप कर रहे हो पार्टे का नाम सुमित अंड कंपनी अब सुमित अंड कंपनी है जो यह 25 रुपे से यह डेबिट हो जाएगा और उसके बाद में यह 1942 TDS on goods purchase अब यह जो लेजर है यह क्रेडिट हो जाएगा अब income tax यहां पर आप देख रहे हो 25 रुपे की हमने जो accessible value जो त्यार करके रखे थी और उसका 0.1% के साब से 25 गुर्मेट को deposit करवाना है तो अब यह जो आपको laser create करना है यह कौन से group के अंदर में करने इसको आपको रखना है अंडर में duties and taxes एक पर हम इसकी इंट्री कर लेते हैं जैसे हमने 25 रुपए की इंट्री कर रहे हैं तो आप यहां पर देख रहे हो इसके 25 रुपए की वेली अब यहां पर आ चुकी है तो कुछ इस तरीके से आपको यह सेटिंग करनी है और उससे पहले हमें आपको एक जो लेजर दिखाने वाड़ा रहे गया भी 194Q TDS on Goods Purchase जो तैबियस जो टाइप ऑफ डूटी जो आपको टैक्स कोचेगा यह जो आप्सन आएगा इसमें से आपको टेजिए को सेलेक्ट करने और उसके बाद में जो नेचर आप पेमिट है अब इस नेचर आप में में भी आपको वही क्लास औरेक्ट करनी है जो हमने TDS on Purchase जो गू को deposit करवाना आता है जो हमारी एक liability है और इसको हम कर देंगे save तो अगर इतने सारे step follow-up कर लेते हो अपने टेली software में तो आप शोर भी आपकी जो TDS की auto deduct entry है वो भी सही तरीके से calculate होनी शुरू हो जाएगी और 26 क्योंकि जो TDS कैसी लगी आप हमें comment करके जुरूर बताना वीडियो कर आपको नोले जब लगी हो तो प्लीज एक वीडियो को like दे के जुरूर जाना तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में एक और नए topic के साथ